बच्चा लोग, आप जो ग्यारहवीं क्लास का चैप्टर चार चल रहा है, आज उसको ख़त्म कर देते हैं। आज हम एक बहुत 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 ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, प्रक्षेप्य गति या Projectile motion के बारे में। देखिए, सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए, Projectile motion क्या होता है उसको सीधी भाषा में समझते हैं। आप क्या कीजिए, आप खड़े हो, हाथ में आपके पत्थर है, आपने ज़ोर से पत्थर ऊपर की ओर फेंका। जैसे ही आपने पत्थर फेंका तो आप मान लीजिए यहाँ पर इस तरीके से खड़े हुए हो, पत्थर फेंका, पत्थर इस तरीके से गति करता हुआ, स्क्रीन पे ध्यान दो, इस तरीके से गति करता हुआ जाके कहीं गिर जाएगा। ये जो गति हो रही है, ये जो पत्थर है, पत्थर को कहते हैं प्रक्षेप्य, यानी कि पिंड जो आपने फेंका है, पिंड जिस पथ पे गति करता है उसको कहते हैं प्रक्षेप्य पथ, और उसकी गति को कहते हैं प्रक्षेप्य गति। अब ये गति किसके अधीन हो रही है? गुरुत्वाकर्षण के अधीन हो रही है, है ना। यानी कि ये आप हो, आपने क्या किया, हाथ में पत्थर लिया और पत्थर को क्या किया, जोर से फेंका। यहाँ से पत्थर को फेंका, इस तरीके से पत्थर गति करता हुआ जाके ग्राउंड पे गिरा। ये जितनी दूर जाके गिरा वो होती है कैपिटल आर, प्रक्षेप्य की परास, ठीक है ना, कैपिटल आर। जितनी दूर ये ये क्षैतिज दिशा होती है और ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर दिशा होती है, नीचे की ओर क्षैतिज दिशा होती है। ये क्षैतिज दिशा में जितनी दूर गया वो हो गया उसकी परास। ऊर्ध्वाधर दिशा में ये जितना ऊंचा गया कैपिटल एच, वो उसकी होती है अधिकतम ऊंचाई। ये उसकी क्या होती है, अधिकतम ऊंचाई होती है कैपिटल एच। तो ये अधिकतम परास, ये होगी अधिकतम ऊंचाई कैपिटल एच। जितने टाइम तक वो हवा के अंदर उड़ता रहता है वो होता है उसका उड्डयन काल, यानी कि जितने टाइम तक हवा में रहता है। देखिए यहाँ से देखो, ये वाई एक्सिस होता है ऊर्ध्वाधर, ये एक्स एक्सिस होता है क्या, क्षैतिज। आपने यहाँ से पत्थर फेंका, उसको कितना वेग देके, यू वेग देके फेंका, तो वो इस तरीके से गति करता हुआ गया। थीटा कोण पर क्षैतिज के साथ फेंका था। ये जो दूरी होती है ये होती है उसकी परास, ठीक है। ये जो ऊंचाई होती है ये होती है उसकी अधिकतम ऊंचाई। और जितने समय लगता है उसको बिंदु ओ से बिंदु ए तक पहुंचने में, वो होता है उसका टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी कि उड्डयन काल कैपिटल टी। अब देखिए यू कितना कोण बनाता है, थीटा, ठीक है। तो अब मैंने आपको बताया था घटकों में विभाजित करना, तो इस तरफ कौन सा घटक होगा, अभी इसी चैप्टर में हमने पढ़ा है। तो एक्स अक्ष के अंदर कौन सा घटक होगा, आपको पता है you x, क्या होगा, you cos theta, है ना, ये आपको अच्छे से पढ़ा दिया है। इस तरफ कौन सा घटक होगा, यू वाई, यू वाई का मतलब u sine theta, u sine theta, यानी कि जो आपके पास वेग यू है उसके दो घटक बन गए, इस तरफ बन गया you cos theta, थीटा कोण है, इस तरफ बन गया यू वाई जो है यू साइन थीटा। अब एक बात और समझिए, जब कोई भी पिंड इस तरीके से गति करता है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर केवल नीचे की ओर गुरुत्वाकर्षण त्वरण लगता है और कोई त्वरण नहीं है। यानी कि त्वरण की दिशा क्या है, नीचे की ओर। नीचे की ओर कौन सा अक्ष है, माइनस वाई अक्ष है ना, ऊपर की ओर प्लस वाई, इस तरफ प्लस एक्स, इस तरफ माइनस एक्स। तो मेरे पास क्या है, यानी कि ए एक्स दिशा में तो कोई त्वरण नहीं है तो जीरो, ए वाई दिशा में त्वरण है माइनस का जी, ठीक है ना। अब देखो जिस दिशा में कोई त्वरण नहीं है उस दिशा में वेग थोड़ी बदलेगा, यानी कि अगर यू एक्स शुरू में यू कॉस थीटा है तो ये अंत तक यू कॉस थीटा ही रहेगा, यानी कि यू एक्स को वी एक्स कह दें अगर, तो आपको पता है अंतिम वेग वी बराबर यू प्लस ए टी होता है, पढ़ा हुआ है ना। तो वी एक्स बराबर U X plus A X T ही रहेगा, और ए एक्स क्या है, जीरो है, तो वी एक्स बराबर U X plus A X T होता है, ए एक्स जीरो है तो ख़त्म हो गया, वी एक्स बराबर यू एक्स ही आ जाएगा। लेकिन वी वाई बराबर यू वाई नहीं होगा, वी वाई बराबर U Y minus plus A Y T, A Y आपका क्या है, माइनस जी है। अभी देखो करेंगे तो इसको अच्छे से समझते हैं प्रक्षेप्य गति को। यदि किसी पिंड को मुक्त आकाश में ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाए, फेंकने पर उसका पथ प्रक्षेप्य पथ कहलाता है, उसकी गति प्रक्षेप्य गति। जैसे फेंका गया पिंड प्रक्षेप्य हो जाएगा, बंदूक से छोड़ी गोली, धनुष से तीर छोड़ना, ठीक है। देखो जैसे डायग्राम बना है इस तरीके से गति करता है, यू के घटक बना दी, U cos theta, U sine theta, G, G जो है ए वाई जी हो गया, ए एक्स जीरो हो गया, U X U cos theta, U Y U sine theta. ये जो इसका पथ होता है ना, ये, ये परवलयाकार होता है, ठीक है। और प्रक्षेप्य की गति केवल गुरुत्वीय त्वरण के अधीन होती है और कोई त्वरण नहीं होता, और वो भी क्या है, माइनस वाई दिशा में, इसलिए माइनस जी। चूंकि त्वरण केवल वाई दिशा के अनुदिश होता है, अतः वेग भी केवल वाई दिशा में बदलेगा, एक्स दिशा का वेग नियत रहेगा, यानी कि यू वी एक्स है, यू एक्स है, वो बराबर है, लेकिन V Y U Y plus A Y T है, वी बराबर यू प्लस ए टी से, यू वाई है U sine theta, A Y है माइनस का जी, तो U sine theta minus G T, तो ए वाई आ गया माइनस का जी। क्लियर होगी बात। प्रक्षेप्य का पथ ज्ञात करना है, पथ की समीकरण सिंपल है, गति की दूसरी समीकरण लगा दी। और वैसे भी प्रक्षेप्य का पथ जो होता है, ये यू एक्स है इधर, ये यू वाई है, ये यू लिखा हुआ है, परवलयाकार होता है, प्रूफ करना है।
सीधी सी बात है, गति की दूसरी समीकरण होती है x बराबर U T plus half A T square. A X का मान जीरो है, इसको जीरो कर दिया तो x रह गया U X T, U X होता है you cos theta, तो x आ गया तो t आ गया x बटे you x आ जाएगा ना, और यू एक्स है you cos theta, x बटे you cos theta, समीकरण तीन दे दी। क्लियर होगी बात। यही समीकरण y पे लगाओ, यू वाई टी वैसे ही रहेगा, ए वाई होता है माइनस का जी, और यहाँ पर t का मान रख दीजिए, U X U sine theta, U Y U cos theta, U Y को you cos theta रख दो, टी को रख दो एक्स बटे कॉस थीटा, एक्स बटे you cos theta, ये रख दिया, यहाँ भी रख दिया, यू वाई को you sign, you से U cancel, tan theta into X, half G X square, एक बटे कॉस स्क्वायर सेक स्क्वायर हो गया। ये परवलय का समीकरण है, क्योंकि y देखो एक्स स्क्वायर पर निर्भर करता है, जब y एक्स स्क्वायर के समानुपाती हो जाए वहाँ होता है परवलय। क्लियर होगी बात। तो ये समीकरण आ गई, किया कुछ नहीं। पहली समीकरण जो होती है x बराबर U X T plus half A X T square, उसमें ए एक्स को जीरो कर दिया तो ये टर्म कैंसिल, तो x बराबर यू एक्स टी रह गया, वहाँ से टी निकाल लिया x बटे you x यानी कि x बटे you cos theta, ये रहा। और दूसरी समीकरण ये लगाई, ए वाई को माइनस जी रख दिया इसमें, यू वाई को you cos theta रख दिया, टी का मान यहाँ से उठा के टी की वैल्यू, टी की वैल्यू यहाँ से उठा के यहाँ पुट कर दी, बस आंसर आ गया। अब प्रक्षेप्य की परास देखो, प्रक्षेप्य द्वारा क्षैतिज दिशा में तय की गई अधिकतम दूरी उसकी परास होती है, यानी कि ऐसे ऐसे ये परास होती है, और जितने टाइम तक वो उड़ता रहता है उसको कहते हैं उड्डयन काल। दोनों निकल जाएंगे इकट्ठे ही। अब देखो ये समीकरण अभी निकाली है, x बराबर यू एक्स टी, वाई बराबर U Y T minus half G T square. अब x दिशा में जब वो आर जाएगा ऐसे, तो y दिशा में वो कुछ भी नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ से चला अंतिम पोजीशन यहाँ आ गई, तो जहाँ से चला वहीं आ गया शायद ऊर्ध्वाधर दिशा में, तो ऊर्ध्वाधर दिशा में नेट विस्थापन इसमें जीरो मानेंगे, तो y तो जीरो हो गया। अंतिम स्थिति क्या है उसकी, ऐसे x अक्ष पे, यहाँ पे अंतिम स्थिति x अक्ष पे है तो y जीरो है यहाँ पे, ठीक है। y zero, यू वाई पता है आपको you sine theta ही होता है, U X U cos theta होता है पता है, टी को कैपिटल टी, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक जाने में वो टाइम लेगा कैपिटल टी, जिसको उड्डयन काल कहते हैं, और एक्स आपका आर हो गया, सारे पुट कर दिए इन दोनों में, दो समीकरणें बनी। अब दूसरी समीकरण से सीधा ही है, इसको इधर ले गए, टी से टी कैंसिल, कैपिटल टी आ गया, इसको उड्डयन काल कहते हैं, टू you sine theta बटे जी, फॉर्मूले याद रखने हैं, टू you sine theta बटे जी। अब टी का ये मान यहाँ रख दो, आर आ जाएगा। U cos theta into two u sine theta upon g, ये हो गया two sine theta cos theta sine two theta, u square sine two theta बटे जी, आर आ गया। क्लियर होगी बात, आर की वैल्यू भी मिल गई। अब अधिकतम ऊंचाई याद करनी है, अधिकतम ऊंचाई याद करनी है तो देखो यहाँ से यहाँ तक जाने में टाइम टी, यहाँ से यहाँ तक टी, टोटल कितना है कैपिटल टी। तो ऑब्वियस है कैपिटल टी आपके पास दो गुना टी है कि अधिकतम ऊंचाई तक पहुँचने में फिर नीचे आने में, तो मैं ऊंचाई तक ही जाना चाहता हूँ, तो ऊंचाई तक जाऊँगा, ये फॉर्मूला लगेगा U T plus half A T square ऊपर वाला। अब ऊंचाई तक वाई कितना है, प्रक्षेप्य का वाई कितना है आपको पता है, एच है, एच हाइट तक गया। U Y u sine theta, वही ए वाई माइनस का जी है, यहाँ पुट कर दिया, ये हो गया u sine theta into T, ये चीज़ आ गई सेम। टी क्या है, दो टी, तो छोटा टी हो गया टी बटे दो, कैपिटल टी हमने अभी निकाला था टू यू, समीकरण सात, two u sine theta upon g, यहाँ से टी बटे दो निकाल लो, u sine theta upon g, तो u sine theta upon g, और इसको यूज़ कर दो समीकरण नौ में, इसको यहाँ रख दो, उत्तर आ गया u square sine square theta upon two g. तो अपने पास तीन फॉर्मूले आए हैं मेन। उड्डयन काल टी होता है two u sine theta upon g, याद रखना है। अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने का टाइम इसका आधा हो जाता है, इसीलिए अधिकतम ऊंचाई निकल जाती है u square sine square theta बटे दो जी। और आर का जो मान होता है वो होता है यू स्क्वायर साइन दो थीटा बटे जी, तो याद रखने हैं इसको, बहुत ही आसान है। अब क्वेश्चन कहाँ से आता है, पहले कहता है कि प्रक्षेप्य को कितने कोण पर फेंकें कि वो अधिकतम ऊंचाई तक जाए। ऊंचाई का ये फॉर्मूला है u square sine square theta बटे दो जी, ठीक है। अब मुझे साइन को अधिकतम करना है क्योंकि एच को अधिकतम करना है, तो साइन अधिकतम कितना होता है मैक्सिमम एक पाई बाई टू, तो कितने पे फेंका जाए पाई बाई टू पे, बस। अब वो कहता है कितने कोण पर फेंका जाए कि अधिकतम परास तक जाए। अब परास का फॉर्मूला ये है यू स्क्वायर साइन दो थीटा बटे जी, इसमें साइन दो थीटा को मैक्सिमम करना है एक, sine pi by two, sine से साइन कैंसिल, दो थीटा आ गया पाई बटे दो, तो थीटा आ गया पैंतालीस डिग्री पाई बटे चार, यानी कि उसको पैंतालीस डिग्री के कोण पे फेंका जाए। 45 डिग्री पे फेंकते हो तो वो ज़्यादा दूर जाता है, ऑब्वियस सी बात है, बॉल को 45 फेंको सबसे ज़्यादा दूर जाती है ऐसे पैंतालीस डिग्री पे। और अगर आप बिल्कुल सीधा फेंको ऊपर यानी कि 90 डिग्री पे तो अधिकतम ऊंचाई तक जाएगा, ऑब्वियस है, 90 डिग्री फेंकोगे सबसे ज़्यादा ऊपर जाएगा। तो ये आज का टॉपिक था आपका। अच्छा लगा हो चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें, धन्यवाद।